Hi my champs, welcome you all in your most favorite learning platform that is PhysicsWallah, and here I am Aanchal Gupta, your chemistry mentor. लेके आ गए वन शॉट और चैप्टर है sorting material into groups. Sorting का मतलब होता है सॉर्ट आउट करना। हमारी लड़ाई होती है तो हम कहते हैं सॉर्ट आउट कर लेते हैं, let's sort out the things. तो सॉर्ट आउट का मतलब है कि चीजें थोड़ा साधारण तरीके से, समान तरीके से बांट देना। तो यहाँ पे यही हो रहा है, सॉर्टिंग हो रही है मटेरियल की। तो इस चैप्टर में आज जो हम जानने वाले हैं वो ये है कि सॉर्टिंग जरूरी क्यों है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, किस बेसिस पे हम सॉर्टिंग कर सकते हैं। बेसिकली अगर हमें चीज़ों को बांटना है तो कोई तो बेसिस होगा। हो सकता है जब हम मैगी बांटते हैं तो किसके बेसिस बांटते हैं, कितने लोगों में डिवाइड करना है एंड कितना अमाउंट, बराबर अमाउंट सबको मिलना चाहिए, एक भी ज्यादा स्पून नहीं होना चाहिए, एकदम इक्वल अमाउंट होना चाहिए। तो बिल्कुल वही चीज यहाँ पे हो रही है बच्चा कि सॉर्ट आउट तो कर रहे हैं हम चीजों को, और किस तरीके से किया जाएगा, किस बेसिस पे किया जाएगा, वो आज की क्लास में आप जान लेंगे। तो I think you guys are excited enough कि थोड़ा सा पढ़ना शुरू करते हैं माय Champs Pro. तो शुरू कर रहे हैं बच्चा। आज आप जानने क्या क्या वाले हैं, क्लासिफिकेशन क्या है मटेरियल का, मटेरियल किस तरह क्लासीफाई हो सकता है ये पढ़ेंगे, प्रॉपर्टीज क्या होते हैं मटेरियल की, इनके बेसिस पे हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। बेसिकली हम क्लासिफिकेशन करेंगे पहले मटेरियल का कि मटेरियल है क्या क्या, फिर हम जानेंगे कि इनके प्रॉपर्टीज क्या है मटेरियल की, जिनके बेसिस पे हम इनको सॉर्ट आउट कर सकते हैं ग्रुप्स में। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। यहाँ पे देखेंगे ऑब्जेक्ट्स। हमारे चारों तरफ अगर आप देख रहे हो, जहां भी बैठे हो, आपको चारों तरफ जाके देखोगे आपको चारों तरफ कुछ नई चीजें दिख रही हैं या पुरानी चीजें दिख रही हैं, लेकिन बहुत सारी भांति भांति की चीजें दिख रही हैं, उन्हें हम बोल रहे हैं ऑब्जेक्ट। तो हमारे चारों तरफ जो भी चीजें हैं उनको हम ऑब्जेक्ट बोल रहे हैं, चाहे वो ये पेन ही क्यों ना हो, या आंचल मैम हो गए, यहाँ पे बोर्ड हो गया, टेबल हो गया, चेयर हो गया, बॉटल हो गई, सारी चीजें क्या हैं बेटा यहाँ पे आप बोलोगे ऑब्जेक्ट्स हैं। अब ये बने कैसे हैं, क्या इनकी प्रॉपर्टीज हैं, वो थोड़ा सा पढ़ लेंगे। तो बेसिकली ऑब्जेक्ट्स अराउंड अस में क्या है, जो कुछ भी, एनीथिंग और एवरीथिंग, एनीथिंग और एवरीथिंग अराउंड अस, वो किस में आता है आपके बेटा, ऑब्जेक्ट कहलाता है। अब ऑब्जेक्ट क्या है ये तो समझो। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये पानी की बॉटल है, तो ये पानी की बॉटल जो है ये क्या है, ये एक ऑब्जेक्ट है। अब ये ऑब्जेक्ट बनाने के लिए कुछ यूज, यूज किया गया होगा, कोई तो मटेरियल यूज किया गया होगा, राइट। ऐसा तो नहीं बन गया पानी की बॉटल एक ऑब्जेक्ट तो है, बट बनी कैसे, आई कहाँ से, ये सारी चीजें देखते हैं जल्दी से। तो बेसिकली अगर हम बात करते हैं ऑब्जेक्ट की, तो यहाँ पे आप एक चीज ध्यान रखो कि हमारे ऑब्जेक्ट किससे बनते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मटेरियल से क्या बनते हैं? ऑब्जेक्ट बनते हैं। डिफरेंट टाइप के मटेरियल से डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्ट्स बनते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम चारों तरफ देख रहे हैं अपने रूम में, जल्दी से चारों तरफ नजर घुमा लो बेटा कि क्या क्या दिख रहा है, तो जो भी चीजें दिख रही हैं वो अलग अलग मटेरियल से बनी होंगी। जैसे कि आप एक नोटपैड लेके बैठे होगे, वो भी एक ऑब्जेक्ट है, लेकिन वो किससे बना है? अलग मटेरियल से बना हुआ है। आपके पास लाइट्स हैं, लाइट्स भी वहां पे अवेलेबल हैं, ऑब्जेक्ट है, तो उनका मटेरियल डिफरेंट होगा। अगर आप कुछ खा पी रहे हो तो प्लेट्स हो गए, फूड हो गया, सब अलग तरह के मटेरियल से बने हुए ऑब्जेक्ट्स हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हमें ये समझना है कि डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल को लेके हम ऑब्जेक्ट्स का फॉर्मेशन करते हैं, हम ऑब्जेक्ट्स को बनाते हैं। तो यहाँ पे अगर देखेंगे फॉर एग्जांपल हम चेयर की बात कर रहे हैं, चेयर हमारा एक ऑब्जेक्ट है। अब इस चेयर को बनाने के लिए हम कौन-कौन से मटेरियल का यूज कर सकते हैं, क्या आप वो बता सकते हो कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी कि कौन-कौन से मटेरियल का इस्तेमाल किया जा सकता है अगर हम चेयर को बनाना चाहते हैं तो। थोड़े से थोड़ा सा दिमाग चलाओ जल्दी जल्दी। तो बेसिकली चेयर जो होती है हम वुड की देखते हैं, चेयर प्लास्टिक की भी होती है, राइट। अगर वही बात करें क्लोथ्स की, तो क्लोथ्स आपके वुल के भी होते हैं, क्लोथ्स आपके कॉटन के भी होते हैं, क्लोथ्स आपके डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स के होते हैं, राइट, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के क्लोथ्स होते हैं। अब एक बात करते हैं यहाँ पे कि single object can be form from a single material, different object can be form from a single material और single object can be form from a different material. तो मैम यहाँ पे दिमाग घूम रहा है, समझ नहीं आ रहा है, तो एकदम शुरू से शुरू करते हैं, पहले पॉइंट से, यहाँ से शुरू कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप बेटा ध्यान दोगे कि single object can be form from a single material. For example हम बात करते हैं इस बॉटल की, तो इस बॉटल में पूरे ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए सिर्फ सिंगल टाइप का मटेरियल यूज किया गया है, वो है प्लास्टिक। एक ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए एक ही टाइप के मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है जिसको हम बोल रहे हैं प्लास्टिक। तो एक सिंगल ऑब्जेक्ट के लिए सिंगल मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। अब अगर हम नेक्स्ट पॉइंट में जाते हैं, different object can be form from the single material. तो फॉर एग्जाम्पल ये बॉटल भी प्लास्टिक की बनी है, ये पेन भी प्लास्टिक का बना है, ये रिमोट भी प्लास्टिक का बना है। तो ये क्या है? डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं, बट इनके मटेरियल क्या है? एकदम सेम है, different object but same material. अब बात करते हैं single object can be form from different material, ठीक है, यही बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको दिख रहा है तो क्या आप देख पा रहे हो इसको? ओके, तो यहाँ पे इसका जो बॉडी है ये बना है प्लास्टिक से, मतलब एक तरह का मटेरियल, बट इसकी जो बटन्स है, देखो बटन्स जो हैं ये किससे बनी है, रबड़ से बनी है, तो ये दूसरे टाइप का मटेरियल हुआ। तो यहाँ पे ये चीजें क्या हुई बच्चा, सिंगल ऑब्जेक्ट है बट डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल इस्तेमाल किए गए हैं। एक चीज को बनाने के लिए बहुत सारे मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। अगर आप साइकिल की बात करते हो, साइकिल में आप देखते हो वहां पे रबड़ के हैंडल्स भी होते हैं, साइकिल भी मेटल की बनी होती है। ये सारे क्या है, एक सिंगल ऑब्जेक्ट है। साइकिल तो एक ही ऑब्जेक्ट हुई ना बच्चा जो हम चला रहे हैं, बट उसमें डिफरेंट डिफरेंट क्या यूज हुए हैं, मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। नेक्स्ट याद करते हैं why we need like need to sort out the things. हमें जरूरत ही क्या थी काम करने की, हमें जरूरत ही क्या थी ग्रुप में डालने की चीजों को। हम ऐसे भी तो कर सकते थे, आसान से काम चल तो रहा था, लाइफ चल तो रही थी, क्यों करना इतना स्ट्रगल हमें, right. Why we need to sort the materials, क्यों ही सॉर्ट आउट करने थे हमें। तो बेसिकली यहाँ पे क्या था, हम आइडेंटिफिकेशन आसानी से कर सकते हैं ऑब्जेक्ट की, या फिर हम उनकी लोकेशन देख सकते हैं, उनको लोकेशन कहाँ होगा। और for finding the similarity and dissimilarity amongst the different object. ऐसे बोलते हैं ना, मम्मी ऐसे बोलती हैं, वो जो क्लोथ्स हैं वो कबर्ड के इस कॉर्नर में रखे हुए हैं, टावल जो है वो उस कॉर्नर में रखा हुआ है, राइट। पूरा पूरा एक तरह बंडल बना के एक एक लोकेशन में रख देते हैं। अब लोकेशन वाइज हमने उसको क्या किया, फिक्स कर दिया। तो अब हम अगर ढूंढना है कोई चीज तो डेफिनेटली जहां पे चावल रखे जाते थे हम वहीं जाएंगे ना, समझ रहे हो, जहां पे चावल होंगे हम वहीं जाएंगे, जहां पे हमारे टी शर्ट्स होंगे हम वहीं जाएंगे। तो इससे हमारा समय भी बच जाएगा, एनर्जी भी बच जाएगी और चीज़ों को आसानी से ढूंढा जा सकता है। और अगर आप वहां पे अवेलेबल नहीं भी हो तब भी आप उसको डायरेक्शन दे सकते हो कि take a like right left, और ये उठाना है, ऐसे रखना है, यहाँ पे पड़ी होगी शर्ट, आप बोल सकते हो फाइल पड़ी हुई है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये हमें हेल्प करता है, एक तरह से ऑर्गेनाइज्ड रहने पर हमें हेल्प मिलती है। अब सिमिलैरिटी के बेसिस में हम चीज़ों को एक साइड रख देते हैं, डिसिमिलैरिटी के बेसिस में हम चीज़ों को एक साइड रख देते हैं। अब ये ग्रुपिंग में जो डिवीजन हो रहा है ये किस तरह से होगा, किन प्रॉपर्टी के बेसिस में होगा, वो थोड़ा सा देखने वाली बात है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है आपके लिए, सबसे पहले इसका जवाब देंगे मेरे बच्चे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन है कि which of the following statement is not true. अब आपके पास क्या है, material are grouped for the convenience and material are grouped to study their properties, material are grouped for fun, material are grouped according to their uses. तो यहाँ पे ये सारी चीजें हैं। अब इनके बेसिस में हमने क्लासिफिकेशन हमने सॉर्ट आउट करा तो इनसे हमें फायदा क्या मिला, हमें क्यों करनी थी ये चीजें। तो यहाँ पे आप ध्यान दोगे बेटा कि जो मटेरियल ग्रुप है वो कन्वीनियंस हमें ईजी हो जाता है चीजें ढूंढना। हम कहीं भी हैं, हम रूम में भी जाएंगे, हमें पता है कि इस कॉर्नर में हमको ये चीज़ें मिलेंगी, हम मैसी नहीं हैं, हम ऑर्गेनाइज्ड हैं, तो हम चीज़ें ढूंढ पा रहे हैं। तो ये हमारे लिए क्या हुआ, कन्वीनियंस हुआ। अब एक ढेर दे दिया आपको ऐसे कर कपड़ों का और उससे बोला कि रेड टी शर्ट निकालो, तो आप कहोगे ओ my God it's a very difficult task, छोड़ो मैं ब्लू पहन लेता हूँ। लेकिन अगर वही ऑर्गेनाइज रखा होगा तो आप तुरंत उसको आइडेंटिफाई करोगे और निकाल लोगे। ग्रुप अगर करें यहाँ पे grouping to study their properties, तो हम डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज देखते हैं, जैसे कि क्या सॉल्युबल है, क्या इनसॉल्युबल्स हैं, कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज। अब फन के लिए तो नहीं करते हैं, डेफिनेटली नहीं, इतनी मेहनत हम फन के लिए तो आज तक कभी नहीं करेंगे। करेंगे कभी फन के लिए इतनी मेहनत कि ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, चीज़ें सॉर्ट आउट कर रहे हैं, अपने स्पेस पे रख रहे हैं, इतनी मेहनत कौन करेगा? तो करेक्ट आंसर है आपका सी वन, क्योंकि यहाँ पूछा गया है नॉट सो ट्रू स्टेटमेंट। यहाँ पूछा गया है not so true statement, so the correct answer is the C one in this case. अब बात करते हैं अगर ऑब्जेक्ट की sorted on the basis of, किस बेसिस पे हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं चीजों को। हमने ग्रुप्स तो बना दिए, ग्रुप्स हमेशा किसी बेसिस पे बनता है, जैसे कि अगर आप स्कूल की बात करो तो एक बनती है स्कूल की जो प्लेयर्स होते हैं, राइट, क्रिकेट्स होते हैं, उनकी कमेटी बन रही है, या एक ऐसी कमेटी बनती है जो चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हैं, उनकी कमेटी बन रही है। तो उस बेसिस पे ही ग्रुप का डिवीजन होता है, या science के ग्रुप या कॉमर्स के ग्रुप या फिर आर्ट्स के ग्रुप। तो ये एक बेसिस पे ही तो हो रहा है, रैंडम तो नहीं हो रहा है, राइट, कि इनको science पढ़नी है इनको इन ग्रुप में डाल देते हैं, इनको कॉमर्स पढ़नी है इसको इस ग्रुप में डाल देते हैं। तो एक तरह का क्या पैटर्न वहां पे फिक्स है on the basis of their requirements. अब अगर हम आगे बात करते हैं living and non living things की, राइट, हम बात करते हैं living and non living things की, तो इसके बेसिस में हम कर सकते हैं यहाँ पे क्या आराम से, फॉर एग्जांपल मैं एक लिविंग थिंग्स हूँ और ये एक नॉन लिविंग थिंग है, तो हमें क्या किया है यहाँ पे आराम से आपने सॉर्ट आउट कर दिया है चीजों को। इसी तरह से आगे आएंगे बेटा, हम देखेंगे प्लांट्स और एनिमल्स में कि प्लांट्स और एनिमल्स में क्या है। नेचर देखेंगे, लाइक नेचर ऑफ मटेरियल क्या है, कैसा नेचर है उसका, कलर क्या है, शेप क्या है, साइज क्या है। ओ my God ma'am, कितने बेसिस पे हम सॉर्ट आउट करने वाले हैं। तो ग्रुप बनाने के लिए बेटा हमारे पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, इट्स नॉट एट ऑल कि एक ही है, वी हैव मल्टीपल टाइप। तो यहाँ पे आराम से हो जाएगा काम। तो एक क्वेश्चन है, आई थिंक आप आंसर दे दोगे, which of the following object is not made up of plastic? क्या है जो प्लास्टिक से नहीं बन रहा है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है आपका टॉय, दूसरा ऑप्शन है आपका बॉटल, तीसरा ऑप्शन है आपका बुक एंड चौथा ऑप्शन है आपका दैट इज टेबल। पूछा क्या है बेटा? जो प्लास्टिक से ना बने। कैफे वगैरह गए होगे, वहां पे जाके देखो, या फिर जो रोड साइड होता है चाय वगैरह पीते हो जहां पे, तो वहां पे आप देखते हो कि वन सेकेंड बच्चा, ओके, तो वहां पे आप देखते हो बहुत आराम से बच्चा कि टेबल प्लास्टिक की भी बनी होती है और आपके पास बॉटल ही प्लास्टिक की अभी दिखाया मैंने, टॉय भी प्लास्टिक का होता है, लेकिन बुक जो होती है वो पेपर से बनी होती है, वो प्लास्टिक से बनी नहीं होती है। So the correct answer is the C one for this question.
Next, which of the following object is made up of leather? Leather से बनते हैं। लेदर से क्या बनेगा? पेन बनेगा क्या लेदर से? इतना महंगा ऐसा पेन काम आएगा हमारे? नहीं। बुक बन सकती है क्या लेदर से? नो। और टेबल भी नहीं बनता है। क्या बनता है? शूज बनते हैं, बेड्स बनते हैं, जैकेट्स बनते हैं, लेदर के बैग्स बनते हैं, ये सारी चीजें लेदर से बनती है, बट बाकी सारे ऑप्शन लेदर से नहीं बनते हैं। तो यहाँ पे नॉट मेंशन था। तो याद रखना बेटा, जब भी आपके पास क्वेश्चन आता है ना, वहाँ पे नॉट मेंशन होता है, तो इसके बेसिस पे ही हम प्रोसीड करते हैं चीजों को लेके। अब कौन सी प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम मटेरियल का क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, तो ये कुछ प्रॉपर्टीज है जो आपके सिलेबस में है, that is appearance, hardness, solubility, density and transparency. इनके बेसिस पर हम डिटेल में जाने कि प्रॉपर्टीज होती क्या है, और ग्रुप का अगर सॉर्टिंग आउट कर रहे हैं, ग्रुप का डिवीजन कर रहे हैं, तो इन प्रॉपर्टीज में क्या स्पेशलिटी है और किस बेसिस पे ये काम होगा। तो शुरू करते हैं जल्दी जल्दी से बच्चा, एक एक करके। पहली हमारी बारी है अपीयरेंस की। अपीयरेंस का मतलब है कैसा दिख रहा है, कैसी दिख रही है चीजें। तो आपके पास ऑप्शन है स्किनी, लाइक या सॉरी शाइनी और डल। ओके, शाइनी और डल मतलब चमकदार और एकदम डल सा, कुछ कोई नूर नहीं है उसमें, तो दैट इज डल। तो शाइनी का मतलब एकदम चमकदार सरफेस, डल का मतलब एकदम बेजान, कोई चमक नहीं है ऐसा सरफेस। तो ये हो गया अपीयरेंस, कैसा दिख रहा है। अब बात करते हैं which of the following is lustrous. अब बच्चे ने ये सोचा होगा आप लोगों ने, मैम ये लस्टीरियस कहाँ से आ गया, पढ़ाया तो ए था, ए फॉर एप्पल, अब बोल दिया ए फॉर अपीयरेंस, ये कैसे चलेगा? तो यहाँ पे बेटा लस्टीरियस का मतलब यही होता है दैट इज शाइनी। याद रखना दैट इज शाइनी, चमकदार। ओके, जो चमकदार है वही क्या है आपका अपीयरेंस है। जब भी आप देखोगे चमक रहा है कोई चीज तो वो क्या है, अपीयरेंस है। तो ये चीज दिमाग में एकदम बैठा लेनी है बच्चा कि शाइनी, लस्टीरियस का मतलब कि शाइनी, जो चीज चमक रही है, any object which is shiny in nature called lustrous also. That lustre, lustre का मतलब क्या है, चमकना, चमक। तो लस्टीरियस का मतलब जो भी ऑब्जेक्ट चमकदार है that is known as lustrous in nature. यहाँ पे आपके पास एग्जांपल है, स्टील का प्लेट है और वुडन चेयर है, प्लास्टिक बॉटल है, बलून है। तो इनमें से कौन सी चीज है जो चमकेगी, राइट? तो वो है बेटा स्टील का प्लेट, राइट? स्टील का जो प्लेट है वो क्या होगा, चमकेगा। बाकी अदर ऑब्जेक्ट्स नहीं चमक सकते, वो शाइनी नहीं होते हैं, they are dull in appearance.
अब एक और यहाँ पे आपको पेयर करना है किसका, लस्टीरियस सब्जेक्ट, लाइक लस्टीरियस मटेरियल्स का, ऑब्जेक्ट्स का। अब आई होप आपको पता है लस्टीरियस का मतलब वो होते हैं जो चमकदार होते हैं, वो लस्टीरियस हैं। और नॉन लस्टीरियस क्या होंगे, जो चमकदार नहीं है या फिर डल है इन अपीयरेंस, तो उनको बोलेंगे नॉन लस्टीरियस इन नेचर। अब यहाँ पे पूछा गया है लस्टीरियस जो चमकदार हैं, तो यहाँ पे अगर आप आओगे बेटा आयोडीन जो होता है वो चमकता है और ग्रेफाइट भी चमकता है। कभी पेंसिल का देखोगे लेड ना, हल्की सी उसमें शाइन होती है, नॉट प्रॉपरली क्योंकि उसमें क्ले मिक्स्ड होती है, उतना शाइन नहीं होती है, बट हल्का सा वहां पे भी आपको शाइन दिखेगा। लेकिन ग्रेफाइट और फॉस्फोरस, ग्रेफाइट होता है, बट यहाँ पे पेयर पूछा गया है, करेक्ट पेयर, तो कौन सा करेक्ट पेयर है आपका, पेयर है that is a B one, right, that is your B one. तो आई होप आपको चीजें समझ आ रही हो, आप सही आंसर पिक कर रहे हो सारे क्वेश्चन का। नेक्स्ट हार्डनेस की बात करते हैं। हार्डनेस का मतलब क्या है, हम इसको कितना भी रगड़ लें, घिस लें, कुछ भी कर लें, इसमें चेंज नहीं आएगा, ये अपने आप को रेजिस्ट करके रखेगा, रोक के रखेगा चेंज होने से। तो ये क्या होता है, हार्डनेस, सख्ती, सख्ती बना के रखनी है बिल्कुल, राइट। तो यहाँ पे हार्ड मटेरियल होंगे और सॉफ्ट मटेरियल होंगे। हार्ड वो होंगे जिनको हम घिस लें, रब कर लें, लेकिन उनमें कुछ फर्क ना पड़े, कुछ नहीं हो। लेकिन सॉफ्ट क्या होंगे, एकदम सॉफ्ट से हमने उनको दबा दिया, वो मेल्ट ऐसे दब गए, एकदम अपना शेप चेंज कर लिया, कुछ भी कर रहे हैं उन पर इफेक्ट पड़ रहा है, तो वो क्या है, सॉफ्ट मटेरियल में आ गए। तो यहाँ पे काम तो हो गया खराब हमारा। हार्ड का मतलब एकदम सख्त, कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन है, Which of the following substance is soft in nature? That is iron, stone, wood और chalk. क्या हो सकता है जो कि सॉफ्ट इन नेचर है? यहाँ पे याद रखना बेटा, हमने पूछा है जो कि सॉफ्ट इन नेचर है, ना कि हमने पूछा है हार्ड इन नेचर। याद रखना क्या पूछा है, सॉफ्ट इन नेचर। जो चीज सॉफ्ट है अपने शेप को चेंज करेगी या फिर हम उसको दबाएंगे तो वो टूट जाएगी, बिखर जाएगी, ब्रिटल इन नेचर होगी, राइट। क्या होगी, ब्रिटल इन नेचर। ब्रिटल क्या होता है, मतलब हमने दबाया तो बिखर गया, तो वो सॉफ्ट है तभी बिखर रहा है बेटा। जब हम उस पर प्रेशर लगा रहे हैं, दबा रहे हैं, तो फॉर एग्जाम्पल हमने कोई ऑब्जेक्ट लिया ऐसे करके, ये हमारा ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट में हमने क्या किया, फोर्स लगाना शुरू किया। यहाँ पे हमने इसका फोर्स लगाना शुरू किया तो क्या होगा, एकदम बिखर जाएगा। थोड़े टाइम के बाद क्या होगा, एकदम इसके छोटे छोटे पीसेस बन जाएंगे, टूट जाएगा, ये ब्रिटल इन नेचर है, बिखरेगा। और जब ये बिखरेगा तो काम खराब होगा हमारा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे बच्चा, कि iron, stone, wood and chalk, इसमें क्या है सही जवाब? तो चौक है इसका सही जवाब, क्योंकि चौक को जब भी आप दबाओगे, ऐसे करके दबा दोगे ना, तो एकदम चकनाचूर हो जाता है, क्योंकि वो सॉफ्ट इन नेचर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, out of the following given material which can't be classified as soft material, जो कि क्लासिफाई नहीं होता है एज अ सॉफ्ट मटेरियल। तो आपको पता है वैक्स तो नहीं हो सकता, वैक्स में अगर आप उसको करोगे ना, प्रेशर लगाओगे तो वो दब जाती है, अगर सॉलिड फॉर्म में भी ना उसको थोड़ा सा और फोर्स लगा दोगे दब जाएगा। स्पॉन्ज बॉब स्वैप एंड राइट, वो भी क्या है, वो दबता है आराम से। ओके, अब सोडियम की बात आ रही है, अल्मोनियम की। तो सोडियम का एक स्पेशलिटी बता दूं बेटा, ये है तो मेटल लेकिन ये सॉफ्ट मेटल है। ये है तो मेटल लेकिन ये सॉफ्ट मेटल है। ये आराम से क्या होता है इसके साथ, ये सीज अगर हम उसको लेंगे ना नाइफ और कट करेंगे तो आराम से कट हो जाता है। ये क्या है, सॉफ्ट इन नेचर है। इसको हम अगर लेंगे ना नाइफ और काटेंगे तो वो आराम से कट हो जाएगा। अब आए बारी एल्युमिनियम की। अगर एल्युमिनियम की बात करें, ये एक मेटल है और एल्युमिनियम देखा वायर बने होते हैं या एल्युमिनियम के ऑब्जेक्ट्स देखे होंगे, वो हार्ड इन नेचर होता है, वो ऐसे नहीं दबते हैं, वो काफी हार्ड होते हैं नेचर में। अब बात करते हैं सॉल्युबिलिटी की। ये थोड़ा सा ट्रिकी कॉन्सेप्ट है क्योंकि इसको ध्यान से देखना आप लोग। ओके, सॉल्युबिलिटी में अगर हम देखते हैं दो तरह का है, material which are soluble in water, material which are insoluble in water. अब इसका मतलब क्या है कि ऐसी सॉल्युबिलिटी क्या है, किसी चीज को घुलने की या घुलने की टेंडेंसी। पानी में अगर कोई चीज घुल रही है तो हम बोलेंगे वो सॉल्युबल इन नेचर है, और पानी में कोई चीज नहीं घुल रही है तो उसे हम क्या बोलेंगे, इनसॉल्युबल इन नेचर। अगर हम सॉल्युबल की बात करते हैं तो यहाँ पे आप ले सकते हो शुगर प्लस वाटर का एग्जाम्पल, यहां पे आप ले सकते हो सैंड प्लस वाटर का एग्जाम्पल, यहां आप ले सकते हो शुगर एंड वाटर का एग्जाम्पल, और यहां पे आप ले सकते हो सैंड एंड वाटर का एग्जाम्पल। तो सैंड एंड वाटर के एग्जाम्पल में आप एकदम ध्यान से देखो बेटा, जब भी सैंड डालोगे पानी में वो कभी भी घुलती नहीं है। और यहीं पे अगर आप आओगे शुगर एंड वाटर में, शुगर को पानी में डालोगे आराम से चाशनी बनके तैयार हो जाएगी, थोड़ा हीट कर दोगे तो और गाढ़ा आपका घोल रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है बेटा, हमने चीजें ऐड करी पानी में, जो घुल गई उनको बोल दिया सॉल्युबल मटेरियल्स, और जो नहीं घुली पानी में उनको बोल दिया इनसॉल्युबल। अब यहाँ पे बेटा जब हम चीजें मिक्स कर रहे हैं तो दो टर्म आपको याद रखने हैं। हम बना रहे हैं सॉल्यूशन, अब सॉल्यूशन में हमारे पास दो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, राइट? एक हमारे पास होता है सॉल्वेंट और एक हमारे पास होता है सॉल्यूट। एक हमारे पास होता है सॉल्वेंट और एक हमारे पास होता है सॉल्यूट। सॉल्वेंट क्या है? जिसमें हम चीजें मिक्स करें। फॉर एग्जाम्पल ये पानी है और पानी ये क्या है बेटा? सॉल्वेंट का काम करेगा। इसमें हम क्या मिक्स करेंगे? चीनी मिक्स करेंगे, वो क्या हो जाएगा? सॉल्यूट हो जाएगा। और इन दोनों को मिक्स करने के बाद क्या बनेगा? सॉल्यूशन का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि सॉल्वेंट और सॉल्यूट से मिलके क्या बन रहा है? सॉल्यूशन बन रहा है। तो क्या है? सॉल्वेंट में हमने डाला है सॉल्यूट और उसको किया है, घोल दिया है, तो हमें क्या बन के मिल गया है? सॉल्यूशन मिलके रेडी हो गया है। नेक्स्ट देखते हैं सॉल्यू-, यहाँ पे सॉल्युबिलिटी है क्या, ध्यान से देखो इस इमेज में। The property of a substance to get dissolve in a given liquid. देखो जैसे इसने क्या किया, टेबलेट डाला, टेबलेट घुलना शुरू हुआ, घुल गया, तो ये क्या हो गया बेटा, यहाँ पे ये सॉल्युबल इन नेचर है, घुल रहा है। टेबलेट गई और देखो एकदम डिसॉल्व हो गई। क्या होती है वो प्रॉपर्टी जो डिसॉल्व करती है किसी लिक्विड में, राइट, सब्सटेंस को डिसॉल्व करती है। तो ये टेबलेट जो क्या आई है, ये एक सब्सटेंस है जो गिरा है और वो क्या होगा, एकदम से डिसॉल्व हो गया है। तो यहाँ पे इसकी सॉल्युबिलिटी दिख रही है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, which of the following item are not soluble in water, that is sugar, salt, stone and all of these. Just answer on the chat box, जल्दी जल्दी कर दो बेटा, इसमें क्या हो सकता है सही आंसर। तो सही आंसर का बात करेंगे बेटा कि जो सॉल्युबल नहीं है पानी में, right, which is, we can say ना, which are not soluble in water, तो शुगर, सॉल्ट और स्टोन। तो शुगर और सॉल्ट तो मिक्स हो जाती है, हम आराम से पीते हैं, राइट, ड्रिंक्स बना के। करेक्ट आंसर आपका क्या है? स्टोन है करेक्ट आंसर, मतलब पत्थर। कभी पत्थर को पानी में डाला है, मिलता है क्या, घुल जाता है? देखा है कभी? नहीं होता ना ऐसा। तो एग्जैक्टली वहां पे नहीं होती हैं वो चीजें। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं बेटा, अब खेल शुरू हुआ है कि सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड इन लिक्विड। यहाँ पे ध्यान देना क्या लिखा हुआ है, solubility of solid in liquid, ऐसे सॉलिड जो पानी में घुल जाए। जब भी यहाँ पे क्या बात की है, सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड, सॉलिड की सॉल्युबिलिटी की बात की है जब हमने उसको पानी में ऐड किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि शुगर, सॉल्ट, ये क्या हो रहे हैं, जब पानी में डाल रहे हैं तो आराम से घुल जा रहे हैं, मिल जा रहे हैं। हनी, हनी बेबी वाला हनी नहीं है, हनी हनी है, ठीक है। हनी मतलब शहद, जब आप एकदम प्योर शहद लेते हो, पानी में डालते हो तो वो आराम से मिल जाता है, घुल जाता है। वैसे ही अगर आप बात करो तो विनेगर की, विनेगर डालोगे पानी में वो भी आराम से मिल जाएगा। तो ये सारे क्या है बेटा, ये सॉरी विनेगर तो लिक्विड फॉर्म में, हनी भी लिक्विड में, आई एम सॉरी ये नहीं होगा, सॉलिड फॉर्म में लेंगे, सॉरी इसको हम लिक्विड में लेंगे।
ओके, तो यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं जैसे शुगर हो गया, सॉल्ट हो गया, ये सारे क्या है, सॉलिड क्रिस्टलाइन फॉर्म में हमारे पास अवेलेबल है। जब पानी में डालेंगे तो वो घुलने लगेंगे, तो सॉल्युबल इन नेचर है ये। स्टोन एक सॉलिड है बट वो सॉल्युबल नहीं है लिक्विड में, तो यहाँ पे it is not soluble in liquid. अब बात कर रहे हैं लिक्विड इन लिक्विड की। लिक्विड इन लिक्विड का मतलब क्या है, पानी में ही कुछ लिक्विड मिला दिया। अब हनी अगर आप डालोगे, जो मैंने आपको एग्जाम्पल विनेगर, हनी, ये सारे क्या है, इसमें आएंगे एग्जाम्पल्स। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मिसिबल का मतलब है कि जो आराम से मिक्स हो जाए। मिसिबल का मतलब क्या है, आराम से मिक्स हो जाए, समान तरीके से घुल जाए। तो यहाँ पे देखो अगर नींबू डालते हैं पानी में तो आराम से मिक्स हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करता है। इसी जगह अगर हम डाल देते हैं ऑयल इन वाटर तो वो मिलता नहीं है, लेयर्स का फॉर्मेशन कर देता है, वो बिल्कुल नहीं घुलता है, वो लेयर्स का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पे ये क्या है, इमिसिबल लिक्विड्स। इमिसिबल का मतलब है जो मिक्स ना हो, मिसिबल का मतलब है जो मिक्स हो जाए। एकदम देखो टर्मिनोलॉजी मैच कर रही है, एकदम आराम से मैच करती दिखेगी। मिसिबल मिक्स, मिसिबल मिक्स, जो अच्छे से मिक्स हो जाए वो मिसिबल है। इमिसिबल जो मिक्स नहीं हो, इमिसिबल जो मिक्स नहीं हो, राइट। तो यहाँ पे दोनों कंडीशन है, मिसिबल का मतलब जो मिक्स हो जाए, इमिसिबल का मतलब है जो मिक्स ना हो। तो यहाँ पे ऑयल का एग्जांपल अगर आप ले लोगे जो मिक्स नहीं हो रहा है, लेकिन लिक्विड फॉर्म की बात कर रहे हैं, हमारे पास थ्री स्टेट्स होते हैं, solid, liquid, gas. Previous case में हम सॉलिड की बात कर रहे थे, मतलब हमारा जो सॉल्यूट था वो सॉलिड फॉर्म में था। यहाँ पे हमारा जो सॉल्यूट है वो लिक्विड फॉर्म में है। ये चीजें बहुत दिमाग में ध्यान से बैठा लो। यहाँ पे लिक्विड हमने ऐड किया है लिक्विड में, मतलब सॉल्वेंट भी लिक्विड है और सॉलिड भी, सॉरी सॉल्यूट भी लिक्विड फॉर्म में है। लेकिन इस केस में क्या था, सॉलिड आपका क्या है बेटा, सॉल्यूट है, और लिक्विड क्या है आपका, सॉल्वेंट है। तो यहाँ पे अब एक बात बताओ, solubility of gases in liquid, solubility of gases in liquid मतलब हमारे पास जो गैस है ये हमारे पास क्या है, सॉल्यूट है, और लिक्विड जो है हमारे पास ये क्या है, सॉल्वेंट है। अब एक बात बताओ, इमेज में कुछ दिख रहा है पीछे स्क्रीन में, कमल खिल रहा है, राइट। जब कमल खिलता है बच्चा तो एक बात बताओ, हमने एक प्रोसेस पढ़ा था, उसका नाम था फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में प्लांट अपने लिए क्या बनाते हैं, फूड बनाते हैं। किसकी हेल्प से बनाते हैं, वाटर की हेल्प से बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से बनाते हैं, एंड सनलाइट चाहिए होता है।
राइट। तो यहाँ पे क्या होता है बेटा, जो लोटस होता है वो पानी में घुली हुई कार्बन डाइऑक्साइड का भी इस्तेमाल करता है। जो हमारा पानी होता है इसमें बहुत सारी गैसें मिक्स्ड होती हैं पूरी तरह के, जैसे कि ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड, ये मिक्स होने वाली गैसें पानी में आराम से घुली हुई होती हैं। तो इसीलिए उसी हेल्प से क्या करता है, ये फोटोसिंथेसिस करता है और खिलता है, बड़ा होता है। जैसे मेरे छोटे छोटे चैम्प्स हैं, अभी सिक्स हो जाएगा, फिर सेवन में चले जाएंगे, राइट, JUNOON Batch ज्वाइन कर लेंगे। तो उसी तरह से क्या है बेटा, ये भी यूज करता है अपने कार्बन डाइऑक्साइड को जो पानी में घुला है और उससे बनाता है अपने लिए अच्छा अच्छा खाना, और खाना खा के बड़ा हो जाता है। जैसे कि अगर how sea animals breathe, हम तो सांस ले रहे हैं क्योंकि पता हमारे सराउंडिंग में क्या है, ऑक्सीजन है, आराम सांस ले रहे हैं। बट हमारे एनिमल जो सी एनिमल्स होते हैं वो भी तो सांस लेते हैं, वो कैसे लेते हैं, सोचा है कभी, समझा है कभी? तो बेटा यहाँ पे क्या होता है, जब हमारा वाटर होता है, वाटर में क्या होता है, वन सेकेंड, ओके, इसमें क्या होती है, यहाँ होती है डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन। पानी में ऑक्सीजन घुली हुई होती है, उसी ऑक्सीजन को सी एनिमल्स यूज करते हैं, बट इस ऑक्सीजन को हम यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास हमारे बॉडी उस तरह से अडाप्ट नहीं कर पाता है। बट एनिमल्स के पास टेंडेंसी होती है कि ऑक्सीजन जो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तभी बेटा ग्लोबल वार्मिंग की हम बात करेंगे। ग्लोबल वार्मिंग जैसे जैसे होता है वो क्या हो रहा है, गर्म कर रहा है चीज़ों को। और जब हम गर्म करते हैं ना, पानी को गर्म करते हैं तो कभी देखो बुलबुलाहट बनती है, वो जो उसकी ऑक्सीजन है वो बाहर निकल रही है। तो सोचो ग्लोबल वार्मिंग में क्या हुआ, हमारे सराउंडिंग का टेम्परेचर बढ़ा, तो हमारा जो सी है, हमारा समुद्र है, उसका पानी भी गर्म हुआ। जब पानी गर्म हुआ तो डेफिनेटली टेम्परेचर बढ़ने से उसमें घुली हुई ऑक्सीजन बाहर निकल जाएगी। जब उसकी घुली हुई ऑक्सीजन बाहर निकलेगी तो उसमें रहने वाले जो सी एनिमल्स हैं उनके पास जो बची हुई ऑक्सीजन है उसका अमाउंट कम हो जाएगा, तो उनका सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए बोलते हैं बेटा पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए, क्योंकि पॉल्यूशन जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, गैसेस निकल रही हैं, वो कहीं ना कहीं जाके सी एनिमल्स को हार्म कर रहे हैं। हमारे को तो कर ही रही हैं बट इनको भी कर रही हैं, जबकि इनकी कोई गलती भी नहीं है, राइट। टेम्परेचर बढ़ा, याद रखो टेम्परेचर बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस जो है वो डिक्रीज होगी, तो वहाँ से पानी से ऑक्सीजन निकल जाएगा, सांस ही नहीं ले पाएँगे तो बेटा जिंदा कैसे रहेंगे। तो यहाँ पे इनको बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अभी कभी देखो टेस्ट द थंडर, देखो थंडर मिला नहीं मुझे, थम्स अप का मुझे ऐड नहीं मिला, मुझे कोका कोला मिला है, तो समझ लो थम-, टेस्ट द थंडर है। तो यहाँ पे बुलबुलाहट बनती है, बबल्स बनते हैं, फिजीनेस बनती है। हमेशा कभी मस्ती करनी हो तो हम शेक करके दे देते हैं, लो पी लो कोल्ड ड्रिंक, और वो फोमिंग बन के बाहर आने लगती है। तो जो फोमिंग बन के बाहर आ रही है बेटा, वो किस लिए आ रही है? क्योंकि इसमें डिसॉल्व्ड है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। यस, हमारे कोल्ड ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस डिसॉल्व होती है और जब उसको हम ओपन करते हैं तो प्रेशर जो जनरेट होता है, जिसकी वजह से वो डिसॉल्व फॉर्म में होती है, वो हट जाता है। और जैसे ही प्रेशर खत्म होता है, खुलती है, ऑक्स-, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलने लगती है और उसकी वजह से ही बबल्स का फॉर्मेशन होता है, बुलबुलाहट बनती है और फिजीनेस आती है। इसीलिए बेटा जब कोल्ड ड्रिंक खोल देते हो, काफी टाइम तक रखी रहती है तो फिजीनेस नहीं बनती है, क्योंकि वो प्रेशर ऑलरेडी नॉर्मल हो गया होता है। जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलनी थी वो निकल चुकी होती है एक बार में, इसीलिए बाद में कोल्ड ड्रिंक में फिजीनेस नहीं दिखती है और नहीं बनती है। अब बात करते हैं डेंसिटी की। डेंसिटी का मतलब होता है उसके भार के बारे में बात करें, कितना उसका वेट है। ओके, तो the property of substance that decide whether it floats और सिंक इन वाटर, मतलब कौन सी चीज फ्लोट करेगी, कौन सी डूब जाएगी, किसकी नैया पार होगी, किसकी नैया डूबेगी, ये हम बता सकते हैं डेंसिटी के बेसिस में। तो यहाँ पे दो है, एक फ्लोटेबल है, एक सिंकेबल है। फ्लोटेबल का मतलब है जो आराम से फ्लोट कर रहा है, सिंकेबल का मतलब है जो डूब गया, राइट। जो डूब जाएगा वो क्या है, सिंकेबल है, और जो फ्लोट कर रहा है वो क्या है हमारा बच्चा, फ्लोटेबल है। तो फ्लोटेबल का मतलब क्या है, ये लाइट इन वेट है, और सिंकेबल का मतलब क्या है, ये हैवी इन वेट है। तभी तो क्या हुआ है, ये डूब गया है और वो ऊपर फ्लोट कर रहा है क्योंकि वो हल्का है। अब इनमें से बताओ कौन से फ्लोटेबल होंगे और कौन से सिंकेबल होंगे। मैं नंबर्स डाल देती हूँ, एक काम करती हूँ यहाँ पे नंबर डाल देती हूँ, that is A B C and D. यहाँ आपको बताना है कौन से सिंकेबल हैं और कौन से फ्लोटेबल हैं। कमेंट सेक्शन में आंसर देना बेटा, I will check your answer पक्का से आफ्टर द क्लास। अब बात करते हैं ट्रांसपेरेंसी की, कितनी पारदर्शी है चीजें, इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
हमें तीन तरह की चीजें मिलती हैं, एक तो ट्रांसपेरेंट होता है, एक ट्रांसलूसेंट होता है एंड एक होता है ओपेक। अब यहाँ पे बात करते हैं ये है क्या। ट्रांसपेरेंट का मतलब है हम आराम से ऑब्जेक्ट को आर पार देख पा रहे हैं एकदम सलीके से। फॉर एग्जांपल मेरे स्क्रीन, मेरा चश्मे का जो लेंस है ये क्या है, ट्रांसपेरेंट है, इसको मैं आराम से देखो लगा के देख पा रही हूँ, राइट, एकदम ट्रांसपेरेंट है। ट्रांसलूसेंट का मतलब क्या होता है, दिख रहा है लेकिन धुंधला धुंधला, राइट, दिख रहा है लेकिन धुंधला धुंधला, समझ नहीं आ रहा क्या ऑब्जेक्ट है, लेकिन हाँ कुछ कुछ दिख तो रहा है। ओपेक का मतलब है कुछ नहीं दिखेगा, ठन ठन गोपाल, कुछ भी नहीं दिखेगा, एकदम ब्लैंक। तो अब यहाँ पे इनके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं कि ट्रांसपेरेंट होता क्या है। तो जैसे को मैम का चश्मा लगा हुआ ना, एकदम वैसे ही यहाँ पे भी है बेटा कि the material through which things can be seen clearly, आराम से दिख सकें चीजें, वो क्या है, ट्रांसपेरेंट कहलाएँगे, वो मटेरियल ट्रांसपेरेंट होंगे। ट्रांसलूसेंट का मतलब क्या है, वो मटेरियल जो कि देख तो सकते हैं लेकिन क्लियर नहीं होगा। कभी आइस को उठाना और ध्यान से देखना, पानी से तो पानी अगर लोगे ऐसे करोगे तो आस पास दिखेंगी चीजें, लेकिन आइस जो फ्रोजन फॉर्म में आती है तब आपको ये चीजें क्लियर नहीं दिखती, लेकिन हाँ आइडिया हो जाता है कुछ ऑब्जेक्ट है उस पार पे लेकिन क्लियरली नहीं दिखता है, तो उसको क्या बोलेंगे, ट्रांसलूसेंट बोलेंगे, राइट। अब बात करते हैं ओपैक की। ओपैक में यहाँ पे अगर आप आओगे बच्चा तो ऐसे मटेरियल जिनके आर पार देखा ही नहीं जा सकता। फॉर एग्जाम्पल ये अगर मैं इसको रख दूं रिमोट को तो मैं स्क्रीन को नहीं देख पा रही हूँ, आप लोग का कैमरा नहीं देख पा रही हूँ। क्यों? क्योंकि ये ओपैक है, तो इसके आर पार देखना पॉसिबल ही नहीं है, हम नहीं देख सकते इसके आर पार। तो यहाँ पे आपके पास एक क्वेश्चन है, मैं रीड कर देती हूँ। A source of light was observed through three sheet of paper. One paper है that is butter paper, the second paper is white tissue paper and the third paper is painted like paper painted with black acrylic paint. अब यहाँ पे आपको बताना है कौन सा ट्रांसपेरेंट है, कौन सा ट्रांसलूसेंट है एंड कौन सा ओपैक है नेचर। सोचो क्या हो सकता है। अगर हम बात करते हैं बटर पेपर की, तो बटर पेपर से हम देख तो सकते हैं बट क्लियरली नहीं दिखेगा, तो ये ट्रांसलूसेंट हो गया। अगर हम बात करते हैं शीट टू की, वाइट टिश्यू पेपर, तो उससे भी क्लियरली नहीं दिखता लेकिन लाइट्स वगैरह आती हैं, थोड़ा बहुत समझ आता है। लेकिन अगर पेपर को हमने ब्लैक पेंट कर दिया है तब तो बेटा कुछ नहीं दिखेगा, ये फिक्स्ड है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया है कि ये ओपैक है, ये ट्रांसलूसेंट है, ये भी ट्रांसलूसेंट है। तो ओपैक कौन से है बेटा, थर्ड वन, थर्ड शीट। तो I hope बच्चा समझ आ गया होगा कि सॉर्टिंग क्यों जरूरी है, सॉर्टिंग कैसे की जाएगी, किस प्रॉपर्टीज के बेसिस में हम मटेरियल्स को बांट सकते हैं और उन प्रॉपर्टीज एग्जैक्टली होती क्या है इन डिटेल। तो हमने सारा चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। I hope you like this class. Will meet soon with new concept. Till then take care, be safe, study hard. Bye bye guys.